तो कहानी शुरू होती है बडी से, जो कि एक बहुत ही अच्छा हैकर होता है और वो पुलिस के साथ मिलकर के काम करता है। जब भी पुलिस को किसी हैकिंग जैसे सीरियस केस में उसकी ज़रूरत पड़ती है, तब वो पुलिस की हेल्प करता है। अब ऐसे वो पुलिस की हेल्प करने के लिए एयरफोर्स स्टेशन के लिए जाता है, जहाँ पर कोई तो ऐसा है जो हर वेडनेसडे को सिस्टम को कुछ वक्त के लिए एकदम से बंद कर देता है और उस वक्त में पूरे एयरफोर्स स्टेशन के सारे सिस्टम लॉक हो जाते हैं। अब बडी यहाँ पर अपना लैपटॉप कनेक्ट करता है और अब जब यहाँ पर टाइम आता है और सारे सिस्टम बंद होते हैं, तब सिर्फ बडी का ही सिस्टम ऐसा होता है जो कि ऑन होता है और बडी उस हैकर की लोकेशन को निकाल लेता है। और जब वहाँ पर वो पहुँचता है तब वो ये देखता है कि वो बच्ची एक सोलह साल की है और वो बार बार एयरफोर्स स्टेशन के सिस्टम को इसलिए बंद कर रही थी हर वेडनेसडे को, क्योंकि जो सेल स्टेशन के पास में पानी में रहती है उन्हें जेट्स की आवाज़ से काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती है। बडी उस बच्ची को देख करके काफ़ी इंप्रेस होता है क्योंकि उसकी एज सिर्फ सिक्सटीन होती है और उसने पूरे एयरफोर्स के सिस्टम को ही हैक कर लिया होता है। और अब इसके बाद सीन शिफ्ट होता है दस साल बाद का। अब वो छोटी बच्ची बड़ी बच्ची बन चुकी है, जहाँ पर उसका नाम होता है मैल। अब मैल यहाँ पर एक ऐसी कंपनी में काम करती है जो कि दूसरी कंपनी को सर्टिफिकेट प्रोवाइड करता है। मतलब कि वो कंपनियाँ जो अपनी कंपनी में सॉफ्टवेयर का यूज़ करती हैं, तो मैल का काम ये होता है कि वो उन कंपनीज में जाकर के चेक करे कि वो सॉफ्टवेयर अच्छे से काम कर रहे हैं या फिर नहीं, और अगर कर रहे हैं तो वो उन्हें सर्टिफिकेट दे। अब ऐसी वो रेट्रोमैक्स नाम की एक ऐसी कंपनी के पास में जाती है जो कि एक ऐसी बस को ला रहे होते हैं जो कि फुली इलेक्ट्रिक होगी, मतलब उसके अंदर ड्राइवर भी नहीं होगा। और इसी ड्राइवर वाली प्रॉब्लम के लिए वो एक ऐसे सॉफ्टवेयर को यूज़ कर रहे हैं जो ड्राइवर की जगह पे पूरी बस को कंट्रोल करेगा। यहाँ पर मैल जाकर के उस कंपनी की सीईओ लिन से मिलती है और इसके बाद वो पूरे सिस्टम को चेक करती है। उसे समझ में आता है कि सारे सिस्टम में से एक पाइपलाइन ऐसी भी है जो कि किसी हैकर की है और वो हैकर वहाँ से हर किसी की इंफॉर्मेशन को कलेक्ट कर रहा है। असल में यहाँ पर आप जैसी बस के अंदर जाते हैं, एक एआई आपके फेस को स्कैन कर लेता है और ऐसा सेम मैल के साथ भी हुआ होता है। अब इस हैकर को रोकने के लिए मैल के पास में ज़्यादा टाइम नहीं होता है क्योंकि आज उसकी डेट भी है, तो वो कुछ वक्त के लिए उस हैकर को रोक देती है ताकि थोड़ी देर के लिए इन्फॉर्मेशन ट्रांसफ़र होनी बंद हो जाए और इसके बाद वो अपनी डेट पे जा पाए। पर यहाँ पर उसकी डेट भी ज़्यादा अच्छी नहीं जाती है तो वो थोड़ी ही देर बाद वहाँ से निकल आती है। फिर वो अपने घर जाती है, अपने बनाए हुए सिस्टम ट्रोजन को यूज़ करती है और ट्रोजन का यूज़ करके वो रेट्रोमैक्स से इंफॉर्मेशन चुराने वाले उस हैकर के सारे कंप्यूटर्स को बंद कर देती है। ये ट्रोजन उसका खुद का बनाया हुआ एक ऐसा सिस्टम होता है जिससे कि वो किसी के भी सिस्टम को बंद कर सकती है और यही सिस्टम उसने सोलह साल पहले भी यूज़ किया था जब वो बच्ची थी। इस सिस्टम को बंद करने के बाद उसे ऐसा लगता है कि शायद उसके घर के सामने कोई है और जब वो जाती है तो ये देखती है कि दो गनमैन उसके घर के अंदर आ रहे होते हैं। ये देख करके वो डर जाती है और वहाँ से भाग जाती है। यहाँ से सीधे वो पुलिस स्टेशन में जाती है और ड्राइस नाम के कॉप को सारी बातें बता देती है। ड्राइस उसके घर पे दो कॉप्स को भेज देता है चेकिंग करने के लिए और उसे पुलिस स्टेशन में रुकने के लिए बोल देता है कि तभी यहाँ पर मैल ये देखती है कि पुलिस स्टेशन में वही दोनों गनमैन आ गए हैं और वो इस तरह से लोगों से बात कर रहा है जिससे ऐसा लगता है कि सभी लोग उन्हें जानते हैं। मैल समझ जाती है कि पुलिस स्टेशन उसके लिए सेफ नहीं है, इसलिए वो वहाँ से भी भाग जाती है। अब वो यहाँ से भाग करके जाती है थॉमस के पास।
थॉमस वही लड़का है जिसके साथ वो डेट पर गई थी, जो कि पूरी तरह से अनसक्सेसफुल हो गई थी। यहाँ पर थॉमस को अपनी पूरी प्रॉब्लम बताती है और कुछ वक्त उसके रूम में रहने के लिए बात करती है। थॉमस मान जाता है कि तभी वहाँ पर वो दोनों गनमैन उसे उसके फ़ोन से ट्रैक कर लेते हैं और अब वो लोग मैल का पीछा करते करते उस फ्लैट तक भी पहुँच जाते हैं और अब यहाँ पे थॉमस और मैल ये दोनों ही वहाँ से भाग जाते हैं। मैल को समझ में आ जाता है कि उसकी फ़ोन की वजह से उसे बार बार ट्रेस किया जा रहा है, तो अब वो अपने फ़ोन को तोड़ देती है। इसके बाद वो थॉमस के साथ में एक रेस्टोरेंट में जाती है। रेस्टोरेंट में वो टीवी की एक न्यूज़ पे ये देखती है कि एक सीसीटीवी फुटेज में ऐसा दिखाया गया है कि मैल ने किसी का मर्डर कर दिया है और जिसका मर्डर हुआ है वो भी एक हैकर है और इसीलिए पुलिस उसके पीछे पड़ी हुई है। अब इस सबसे मैल और भी ज़्यादा परेशान हो जाती है और थॉमस उसे अपने रेस्टोरेंट में लेकर के जाता है। थॉमस का एक रेस्टोरेंट होता है और वो दोनों वहीं पर ही छिपे होते हैं। दूसरी तरफ हम नेक्स्ट सीन में कॉप्स को देखते हैं जो कि उसी मर्डर की इन्वेस्टिगेशन कर रहे होते हैं, जहाँ पर सभी को तो ये लग रहा होता है कि मैल ने ज़रूर इस हैकर को मार दिया होगा, लेकिन राइस को ऐसा लगता है कि मैल ने कुछ भी नहीं किया। इसके बाद कॉप जा करके रेट्रोमैक्स की सीईओ लिन से मिलते हैं और वो उससे उसके सॉफ्टवेयर के बारे में पूछते हैं, जिसे चेक करने के लिए मैल आई होती है। लिन यहाँ पर ये बताती है कि उनकी कंपनी में यूज होने वाला ये सॉफ्टवेयर किसी दूसरी कंपनी ने उन्हें बना करके दिया है और उस दूसरी कंपनी का नाम है शाओमिन। और दूसरी तरफ हम ये देखते हैं कि थॉमस के फ़ोन पर रॉजर नाम के एक आदमी का कॉल आता है। वो यहाँ पर मैल से ये बोलता है कि उसके सॉफ्टवेयर की वजह से उन्हें काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो रही है, उनका इन्फॉर्मेशन ट्रांसफ़र करने का काम रुक गया है। तो अगर वो चाहती है कि वो मर्डर वाली वीडियो हर जगह से हट जाए और मैल के ऊपर कोई भी केस ना हो, तो मैल अपना वो हैकिंग वाला सॉफ्टवेयर उन्हें दे दे। मैल साफ साफ इसके लिए मना कर देती है और कॉल कट कर देती है और इसके बाद वो थॉमस के भी फ़ोन को छोड़ देती है। अब अपना फ़ोन तोड़ने से पहले उसने अपने फ्रेंड्स को कॉल करके बता दिया था कि उसके साथ क्या-क्या चल रहा है और वो उनसे ये बोलती है कि इस वीडियो के बारे में पता करो। वो लोग यहाँ पर बडी से कांटेक्ट करते हैं और बाद में मैल को ऐसा बता देते हैं कि उसे जाकर के बडी से मिलना चाहिए। अब बडी से मिलने के लिए थॉमस और मैल एक बाइक को चोरी करते हैं और जंगल में चले जाते हैं। ये वही मीटिंग पॉइंट होता है जिसके बारे में उसके दोस्त ने उसे बताया होता है। असल में जब मैल छोटी थी और पहली बार बडी ने उसे देखा था, तब से बडी ने उसे अपनी टीम में शामिल कर लिया था। बडी के पास में उसके अंडर में काफ़ी सारे हैकर्स काम करते थे, जहाँ पर वो लोग ऐसे बैड हैकर्स को पकड़ते थे जो कि दूसरों को चीट करते हैं और उन बैड हैकर्स ने जो भी पैसे दूसरे के चुराए होते हैं वो वो पैसे रियल विक्टिम को वापस करते हैं। पर बाद में मैल को ऐसा पता चला कि बडी ने कोई भी पैसे वापस नहीं किए थे, बल्कि उसने सारे पैसे अपने पास ही रख लिए थे। और ये पता चलते ही मैल ने बडी के बारे में इंटरपोल को बता दिया और तब से इंटरपोल बडी को ढूंढ रही है और बडी यहाँ पर सबसे छिप करके एक अंडरग्राउंड जगह पर रह रहा होता है। अब यहाँ पर वो मैल की हेल्प करने के लिए आगे आता है। वो उसे लेकर के एक ऐसी जगह पे जाता है जो कि उसका खुद का सेफ हाउस होता है, जहाँ पर अंदर काफ़ी सारे कंप्यूटर्स रखे होते हैं और बडी अब यहीं पर ही रहता है। और नेक्स्ट सीन में हमें ये पता चलता है कि शाओमिन कंपनी के ओनर का ही सारा प्लान होता है और जब वो हैकर वाले यूनिट को भी चला रहा होता है जो कि दूसरों की इन्फॉर्मेशन को अपने पास में कलेक्ट कर रहे होते हैं और बाद में वो लोग इसे सेल करेंगे। और ये सब कुछ वो लोग बस एक फेस स्कैन से कर लेते हैं।
जब भी कोई इस बस के अंदर जाता है उसका फेस स्कैन होता है तब वो उसकी सारी डिटेल्स निकाल लेते हैं, मतलब कि उनका बैंक अकाउंट, उनका अकाउंट नंबर, सब कुछ। अब मेल यहाँ पर बडी के पीसीस को यूज करके उस वीडियो को निकाल लेती है जो कि मैल का चेहरा एडिट करने से पहले रियल वीडियो होगी, और वहाँ पर वो ये देखती है कि हैकर को कोई और मार रहा है। और अब ये सारी बातें वो ड्राइस को कॉल करके बता देती है। कॉल करने के लिए वो बडी का फ़ोन यूज़ करती है। बडी का फ़ोन काफ़ी पुराना होता है तो उसे ट्रैक नहीं कर सकते, लेकिन ड्राइस यहाँ पर ये बोलता है कि मैल को सरेंडर कर देना चाहिए और बाद में वो उसकी पूरी पूरी हेल्प करेगा, पर मैल इसके लिए मना कर देती है और कॉल कट हो जाता है। पर दूसरी तरफ रॉजर जो कि मैल के पीछे पड़ा होता है वो इस फोन को ट्रेस कर लेता है और उसे मैल की लोकेशन पता चल जाती है और वो वहाँ पर पहुंच जाता है। यहाँ पर आकर के वो सबसे पहले बडी को मार देता है। इसके बाद वो मैल को भी मार देता, लेकिन मैल यहाँ पर थॉमस के साथ में जैसे तैसे बच करके बडी की कार लेकर के भाग जाती है। अब तक थॉमस परेशान हो गया है, उसे ऐसा लगता है कि सिर्फ पुलिस ही है जो मैल की हेल्प कर पाएगी, तो वो ड्राइस को कॉल करता है और सब कुछ बता देता है। थॉमस ने जाते हुए बडी का फोन रख लिया था। अब ड्राइस यहाँ पर मैल को लेने के लिए आ रहा होता है और ये बातें जब मैल को पता चलती है तो उसे गुस्सा आती है और वो थॉमस को छोड़ करके निकल जाती है। ड्राइस जब आता है तब उसे सिर्फ थॉमस मिलता है, लेकिन थॉमस ड्राइस को ये नहीं बताता कि मैल कहाँ जा रही है। अब नेक्स्ट सीन में हम मैल को देखते हैं जिसे एक प्रूफ चाहिए अपने आप को बेगुनाह साबित करने के लिए, और वो प्रूफ है उसका वो फेस स्कैन, और उस फेस स्कैन के बारे में सारी इंफॉर्मेशन रेट्रोमैक्स कंपनी के अंदर ही होगी, उन्हीं सॉफ्टवेयर्स में। और आज यहाँ पर रेट्रोमैक्स कंपनी के ओनर्स उस बस को लॉन्च कर रहे थे और मैल यहाँ पर सबसे बचते हुए उस रूम में पहुंच जाती है जहां पर सॉफ्टवेयर से रिलेटेड सारे सिस्टम रखे होते हैं और यहाँ पर उसे ढूंढने पर अपना फेस का कोड भी मिल जाता है। उसके पास सारे प्रूफ्स होते हैं कि तभी वहाँ पर पीछे से रॉजर आ जाता है, क्योंकि उसे पता होता है कि मैल यहाँ से भाग करके कहाँ जाएगी। और अब वो मैल को ये बोलता है कि जो भी हैकिंग सिस्टम उसने इस पूरे सॉफ्टवेयर में लगा करके रखा है जिसकी वजह से वो इन्फॉर्मेशन ट्रांसफर नहीं कर पा रहा है, वो सिस्टम को हटा दे। मैल यहाँ पर थोड़ी देर तक ऐसी नौटंकी करती है, लेकिन बाद में बच करके निकल जाती है और यहाँ बचने के लिए उसे रॉजर से फाइट करनी पड़ती है। दूसरी तरफ थॉमस जो पुलिस स्टेशन से भाग गया होता है और वो मैल की हेल्प करने के लिए आ रहा होता है और पुलिस जल्दी ही कंपनी के अंदर जा करके रॉजर और मैल दोनों को ही अरेस्ट कर लेती है, क्योंकि पुलिस को पहले से ही पता था कि मैल भी ज़रूर उसी कंपनी के पास में जाएगी जहाँ से सारी बातें शुरू हुई है। लेकिन रॉजर ने यहाँ पर आने से पहले उस सिस्टम पे शूट कर दिया था, मतलब कि वो सिस्टम डैमेज हो गया। और दूसरी तरफ उस बस की फर्स्ट राइड चल रही होती है, मतलब कि कुछ स्पेशल लोग उसी बस के अंदर बैठे होते हैं जहाँ पर ड्राइवर नहीं होता, सिर्फ एक सिस्टम होता है। और अब क्योंकि कंपनी में सिस्टम टूट चुका है तो वहाँ का सिस्टम भी क्रैश कर जाता है और अब वो बस कहीं पर भी रुकती नहीं है और जल्दी उस बस का एक्सीडेंट होने वाला है। ड्राइस यहाँ पर मैल की हेल्प मांगता है और मैल यहाँ पर थॉमस को कॉल करती है। थॉमस अभी भी रास्ते में होता है और मैल के पास में आ रहा होता है। मैल यहाँ पर थॉमस को ये बोलती है कि उसके पास में बडी की कार है, बडी की कार के अंदर एक ग्रीन कलर का डिवाइस है, उसे बस के अंदर जाकर के उस ग्रीन कलर के डिवाइस को प्लग इन करना होगा, ताकि बस का कंट्रोल मैल के पास में आ जाए और इसके बाद वो ईजिली बस को रोक सकती है। थॉमस यहाँ पर थोड़े बहुत स्टंट करते हुए बस के अंदर चला जाता है और उस सिस्टम को प्लग इन कर देता है। मैल के पास में कंट्रोल आ जाता है और वो ईजिली बस को रोक लेती है। इसके बाद मैल के पास सारे प्रूफ है तो वो बच भी जाती है और रॉजर पकड़ा जाता है। और अब वो और थॉमस रिलेशनशिप में आ चुके होते हैं और दोनों आराम से एक जगह पे बैठे होते हैं कि तभी वहाँ पर मैल के लैपटॉप में बडी का एक मैसेज आता है। बडी यहाँ पर मैल से ये बोलता है उस मैसेज में कि अगर तुम्हें ये मैसेज मिल रहा है तो मतलब कि तीन दिन हो चुके हैं। उसने एक ऐसा सिस्टम बनाया था कि अगर तीन दिन तक बडी अपने सिस्टम में लॉगिन ना करे तो ये मैसेज मैल को चला जाएगा। बडी यहाँ पर मैल को ये बताता है कि उस वक्त काफ़ी पहले वो जो सारे पैसे उसने खाए थे, असल में उसने सभी पैसों को मिला करके एक ऐसा नया नेटवर्क तैयार किया है जो कि अब वो मैल को देना चाहता है और वो चाहता है कि मैल ये सारे छोटे मोटे काम को छोड़ करके एक बड़ा काम करे और इस पूरे नेटवर्क को संभाले और शायद मैल भी इसके लिए रेडी है और इसी सीन के साथ ये कहानी यहीं पर ख़त्म हो जाती है। इस मूवी का नाम है the takeover, जो कि 2022 में रिलीज़ हुई है। और अगर आपको मेरा एक्सप्लेन पसंद आया हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Bye bye.